खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 news में आपके साथ दीपक। राजधानी दिल्ली की तिलक नगर मार्केट में पार्किंग की समस्या को लेकर दुकानदार काफ़ी परेशान हैं। तिलक नगर मार्केट में पार्किंग की सुविधा न होने से न सिर्फ वहां अतिक्रमण की समस्या पैदा होती है, बल्कि वहां के दुकानदारों को फाइनेंशियल लॉस भी होता है। देखिए हमारी रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 news, आपके साथ मैं हूं प्रवीण और आज हम पहुंचे हैं राजधानी दिल्ली के तिलक नगर इलाके में। यहां एक मार्केट है और ये दशकों साल पुरानी मार्केट है तिलक नगर की। यहां से हमें एक कॉल रिसीव हुई थी जिस पर हमें बताया गया था कि यहां के जो दुकानदार हैं और यहां के साथ में जो ग्राहक हैं वो पार्किंग की समस्या को लेकर बेहद परेशान हैं। इसलिए हम आज यहाँ पहुंचे हैं और यहाँ पूरा हम जायजा लेंगे और आपको दिखाएंगे कि पार्किंग की समस्या को लेकर लोगों को कितनी दिक्कतों का सामना यहाँ करना पड़ रहा है। राजधानी दिल्ली की जगमगाती तिलक नगर मार्केट, जहां पूरी दिल्ली से ग्राहक शॉपिंग के लिए आते हैं, यहां की रौनक ही इस मार्केट की पहचान है। लेकिन आजकल मार्केट के दुकानदार पार्किंग और अतिक्रमण की समस्या को लेकर काफी परेशान हैं। दुकानदारों की शिकायत है कि तिलक नगर फ्लाईओवर के नीचे एक पार्किंग थी जिसे LG के आदेश के बाद पार्क में तब्दील कर दिया गया। साथ ही फ्लाईओवर के नीचे पार्किंग की एक और जगह है जो अब खंडर में तब्दील हो चुकी है। नतीजन यहाँ गाड़ियों में जो ग्राहक आते हैं वो पार्किंग न होने के चलते शॉपिंग नहीं कर पाते।
हमारी मार्केट जो तिलक नगर में नहीं बल्कि पूरी दिल्ली में एक फेमस मार्केट है, जिसका नाम बड़ी इज्जत और सम्मान के साथ लिया जाता था। आज ये पोजीशन है कि कार वाला कस्टमर आना ही बंद हो गया है, अच्छा कस्टमर आना ही बंद हो गया है, जिससे कई दुकानदार बहुत परेशान हैं। अब तो ये अपना उन्होंने माइंड मेकअप कर लिया है कि यहाँ से कहीं और शिफ्ट किया जाए।
कस्टमर की इतनी आने की कमी हो गई है कि मार्केट दिन ब दिन नीचे नीचे स्तर पर जा रही है, जो कि ये मार्केट उन्नीस सौ छप्पन से मार्केट है, दिल्ली की फेमस मार्केट थी। और आजकल धीरे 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 सिर्फ ड्यू टू कंजेशन और due to the lot by parking रोज़ रोज़ की रोज़ सेल नीचे है, कस्टमर आ नहीं पाता और कस्टमर आता भी है कंजेशन की वजह से छीना झपटी और बैड एलिमेंट सारे पार्क के नीचे जहाँ पार्क बनना था वहाँ खंडर बन गया, वहाँ सारे बैड एलिमेंट्स पल रहे हैं, ड्रग्स बिकती है। सबको पूरी मार्केट एसोसिएशन ने सब जगह कंप्लेंट कर ली, पुलिस को कंप्लेंट कर दी, सब कर दिया, पर अभी कुछ होने को हो नहीं रहा है कुछ भी।
और जो कस्टमर पहले आते थे वो भी अब बहुत ज़्यादा घट गए हैं, क्योंकि वो हमसे ज़्यादा वो परेशान है, जो आना चाहते हैं वो भी नहीं आ पाते। ड्यू टू सबसे बड़ा इशू है सर पार्किंग का। यहाँ पर पार्किंग बिल्कुल भी नहीं है। जो पार्किंग फ्लाईओवर के नीचे पहले अलॉटेड थी एक तरह से और जो प्रॉपर चल रही थी, उसके उसको क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वैसे ही वो पार्किंग बंद कर दी, उसके नीचे वहाँ पर कोई गार्डन सा बना दिया, वो गार्डन है या क्या है अगर आप जाकर देख सकें, वो वहाँ पर कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट बस गेट बंद करके अंदर घास वास उगा दिया, कोई अंदर जाना अलाउड नहीं है, कुछ भी नहीं है।
तस्वीरों में जो आप शानदार पार्क देख रहे हैं, यहाँ कभी एक पार्किंग हुआ करती थी जिसका लाभ तिलक नगर मार्केट में आने वाले ग्राहक उठाया करते थे। लेकिन अब हालात ऐसे हैं कि लोग सड़कों पर ही गाड़ी खड़ी करके शॉपिंग करने चले जाते हैं, जिससे भारी अतिक्रमण और जाम की समस्या पैदा हो जाती है। मार्केट के प्रधान सुशील कई बार पार्किंग की समस्या को लेकर प्रशासन से गुहार लगा चुके हैं, लेकिन अभी तक पार्किंग को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। यहाँ के प्रधान प्रशासन से क्या कुछ उम्मीद कर रहे हैं, जरा सुनिए।
हम तो ये अपील करते हैं कि जिस तरीके से हम कन्वर्जन चार्जेस हमने दिए हैं, पार्किंग चार्जेस हमने दिए हैं, हमें पार्किंग की जो है जगह अलाट की जाए, ट्रैफिक पुलिस के लोग यहाँ खड़े हों, जो इलीगल पार्किंग करते हैं उनके चलान हो। अब पार्किंग वाले को जितनी पार्किंग की उनको जगह अलाट की गई है उससे चार गुना ज़्यादा पार्किंग करवा रहे हैं।
अब तिलक नगर फ्लाईओवर के नीचे दूसरी जगह देखिए, इसमें ना तो कोई पार्क है और ना ही पार्किंग, और लोगों की शिकायत है कि शाम ढलते ही यहाँ नशेड़ियों की महफिल जमनी शुरू हो जाती है, जिसके बाद छीना झपटी के मामले सामने आते हैं। इस जगह को कवर करती रेलिंग को भी मंचलों ने तोड़कर अपना रास्ता बना लिया है।
हाँ जी, बहुत ज़्यादा है, ड्रग माफिया रिसोर्ट बना हुआ है, वहाँ ताश भी होती है, सब कुछ होता है वहाँ पर।
सेकंड पार्क जब बनाया गया उस पार्क को वैसे ही रहने दिया गया और उसके बाद वहाँ पे लोग नशा करते हैं।
नशे वाले आदमी बैठे रहते हैं, लेटे रहते हैं, वहाँ बहुत ही गंदा काम ही होता है।
मार्केट के दुकानदार प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं कि इस जगह को पार्किंग बनाई जाए ताकि उनकी रोजी रोटी पर जो संकट आया हुआ है उससे नैया पार हो सके।
अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे कि पार्किंग की समस्या को लेकर मार्केट के कुछ दुकानदारों का क्या कुछ कहना है। जल्द लौटते हैं।
तिलक नगर में स्थित लालवानी साड़ीज एंड ज्वेलर्स, जहां आपको मिलेगा एक से एक डिजाइन व बेस्ट क्वालिटी के लहंगे, सूट और साड़ियों का शानदार कलेक्शन। वर्ष 1978 से अपने ग्राहकों की सेवा में उपलब्ध लालवानी साड़ीज एंड ज्वेलर्स का भव्य शोरूम। यहां आपको मिलेंगे hallmark gold jewellery and certified diamond jewellery. एक छत के नीचे एथनिक वियर एंड ज्वेलरी का सबसे विश्वसनीय शोरूम।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। तिलक नगर के दुकानदारों का कहना है कि वो समय पर सरकार को टैक्स देते हैं, नियमों का पालन करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें मूलभूत सुविधाएं नहीं मिलती।
राजधानी दिल्ली की दशकों साल पुरानी सबसे घनी मार्केट में पार्किंग की कोई टिकाऊ सुविधा नहीं है। सड़क पर जो पार्किंग बनी है वहां रेडी पटरी वालों ने अपना बसेरा बना लिया है। उसके बाद जो जगह बचती है उस पर ई रिक्शा कब्जा कर लेते हैं। अब सवाल ये उठता है कि कस्टमर अपनी गाड़ी कहां खड़ी करे। पार्किंग की समस्या पर दुकानदारों का गुस्सा भी India Time24 News के कैमरे पर कैद हुआ। जरा देखिए।
सर, पार्किंग की समस्या से यहाँ पे कोई भी नहीं पार पा आया है। आप देखिए, सड़क पे जाके देखिए, जो सड़क ट्रैफिक को चलने के लिए बनी है उस पर दोनों साइड आपके गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। वो गाड़ियाँ क्यों खड़ी हुई हैं? फ्लाईओवर जो के नीचे जो पार्किंग थी वहाँ पे अनयूजुअली एक पार्क सॉर्ट ऑफ बना दिया गया है, जहाँ पे ना पानी है ना धूप आती है वहाँ पे, ना पौधे हैं।
ना पौधे हैं। सर टोटल लॉस दुकानदारों का हो रहा है, प्रशासन हमारे पैसे खा रहा है और कुछ नहीं कर रहा है इसके अलावा। सिर्फ लॉस हम लोगों का ही है और किसी का लॉस नहीं है। हम लोग सफरर हैं और रहेंगे ही, मेरे को लग रहा है। यहाँ कोई सुनने वाला भी नहीं है, सबके कान बंद हैं, आंखें खुली हैं, वो भी बंद है। खुली है लोगों के लिए, अपने बिजनेस के लिए खुली है लोगों की, हमारे लिए कुछ नहीं है वहाँ पर।
बहुत समस्या है पार्किंग, बहुत ज़्यादा। हम अपनी गाड़ी यहाँ नहीं ला सकते, सुबह इतनी प्रॉब्लम है, डर के मारे एक घंटा लेट हो जाए तो हमें ये लगता है गाड़ी खड़ी कहाँ करेंगे, तो सारा दिन जो ग्राहक आएगा वो कहाँ गाड़ी खड़ी करेगा। इसके लिए हमारा बहुत नुकसान हो रहा है हम दुकानदार।
सर बहुत समस्या है यहाँ पर। लास्ट टाइम मैंने ये बाहर पार्किंग करी थी, लेकिन पार्किंग की पर्ची देते हैं, लेकिन गाड़ी टो करके ले गए। अगर गाड़ी टो करके ले गए तो पार्किंग किस चीज़ की? फर्स्ट, देन सेकंड, आपकी जब ये यहाँ पे आपका गार्डन बनाया गया है, गार्डन की यहाँ पे मार्केट में किसी को वो चीज़ नहीं है, आउटर कर सकते हैं आप गार्डन का।
जनाब हमारे यहाँ पार्किंग के लिए लेके इतनी दिक्कतें आ रही हैं कि हमारा कोई भी कस्टमर आता है उसको पार्किंग की जगह नहीं मिलती। ई रिक्शा ने सारी सड़कें घेरी हुई हैं और कुल मिलाकर हमारी मार्केट बहुत नीचे आ चुकी है इस समय।
कार वाला कस्टमर कहाँ से आएगा, जगह ही नहीं मिलती। ई रिक्शा ने तो बुरा हाल कर रखा है मार्केट का। कस्टमर को टू व्हीलर की जगह नहीं मिलती तो कार वाला कस्टमर नहीं आएगा, कार वाला कस्टमर नहीं आएगा तो सेल कहाँ से होगी।
पार्किंग की जो समस्या है, पहले हमारी मार्केट की कम से कम 800 दुकानों की पार्किंग थी ये पुल के नीचे। तो ये दिल्ली सरकार ने जो है पुलों के नीचे जो हरियाली कर दी और फिर ताले लगा दिए। पहले हम दुकानदारों को आश्वासन दिया था इन्होंने कि यहाँ पे जो है आपका सैरगाह का पार्क बनाया जाएगा, जितने आर डब्ल्यू ए के लोग हैं वो यहाँ सैर करेंगे। हमें धोखे में रखा, हमारे प्रधान जी को धोखे में रखा, पूरे दुकानदारों को धोखे में रखा।
हम तो डेली यहाँ से निकलते हैं, शॉप से जब हम आठ बजे यहाँ से निकलते हैं तो बहुत जाम मिलता है। रेड लाइट क्रॉस करते करते ही हमें घर पहुँचते तक संतगढ़ में हमारा घर है, तो यहाँ से हमें आधा पौन घंटा लग जाता है, जो पाँच मिनट का रास्ता है।
दरअसल फ्लाईओवर के नीचे पार्किंग के लिए जो जगह थी वहां LG के आदेश के बाद पार्क बना दिया गया, जिसका इस्तेमाल ना तो दुकानदार करते हैं और ना ही आम जनता, क्योंकि यहां ताला लटका रहता है। फ्लाईओवर के नीचे पार्किंग के लिए जो दूसरी जगह है वहां नशेड़ियों का बसेरा है। ऐसे में मार्केट में पार्किंग की समस्या की वजह से यातायात अतिक्रमण और अपराध जैसी कई समस्याएं पैदा हो रही हैं। इसलिए इस चुनावी मौसम में मुनासिब यही होगा कि प्रशासन इस पूरे मामले को गंभीरता से ले। तो आपने देखा कि पार्किंग को लेकर यहाँ के दुकानदार कितने परेशान हैं और उनका साफ तौर पर कहना है कि वो समय पर सरकार को टैक्स देते हैं और साथ ही यहाँ फ्लाईओवर के नीचे एक पार्किंग की जगह भी थी जिसे बाद में पार्क में तब्दील कर दिया गया और पूरी मार्केट में कहीं भी पार्किंग नहीं है, इसलिए उन्हें फाइनेंशियल लॉस भी लगातार हो रहा है। कैमरा जर्नलिस्ट वीरू के साथ प्रवीण, India Time 24 news.
तो आपने देखा कि तिलक नगर में पार्किंग की समस्या कैसे दुकानदारों के लिए जी का जंजाल बनी हुई है। हम उम्मीद करते हैं कि यदि कोई भी संबंधित पदाधिकारी या फिर राजनेता हमारी इस खबर को देख रहे हैं तो वो मार्केट की समस्या को गंभीरता से लेते हुए इसका निवारण जरूर करें। हमारी इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।